बुलंद शहर में तीन इनामी बदमाशों को गिरफतार किया गया है सहरनपुर में दो बदमाशों को गोली लगी है एक सीपाही भी यहाँ पर एंकाउंटर में खायल हुआ है ग्रेटर नॉइडा में एक बदमाश को गिरफतार किया गया है बदमाश का साथी मौके से परार है तो ताबर तोड एंकाउंटर हो रहे हैं और लगातार पुलिस सफाया करने में लगी है बदमाशों का बलकुल और उत्रपरदेश के तीन शहरों से ये बड़ी खबर है जहाँ पर बदमाश सीधे तोड़ पर पुलिस के निशाने पर थे बुलंद शहरों में तीन इन्यामे बदमाशों को गिरफतार किया गया है सहरेंपुर में दो बदमाशों को गोली लगी है जब तीन और शहरों में अन्काउटर हुआ था शिफ्रसाद हमारे साथ और ज्यादा जानकारी के साथ जो गए है शिफ्रसाद ये बदमाशों से अन्काउटर हुआ है और टीन इन्यामी बदमाश गिरफतार हुए जिसमें यूपी पुलिस जातर के जागी है एक बातिस से जारी हुआ है जिसमें यूपी पुलिस को जिसमें की अनिल दुजाना गैंग के 30 सद्रश्चियों को पगड़ने में पुलिस सफल हो पाई है और ये सबी इनामिया बदमाच के साथी साथ अन्य सेदों में भी धर पकट जारी है और बुलन सहर के साथ का सहारनपूर्ट, रेटरनोडा इन सबी जगर पे इनामिया बदमाच पहले गए हैं और पुलिस के साथ की भी मुद्धेल हुई है, कई बदमाच घाल हुए है और यूपी पुलिस में एक बदमाच पर सही ऑप्रेशन क्लीम शुरूत किया है जिसमें की बीजीपी मुक्षाले से जिसन रिजेश जारी किये गया थे आई यूपी पुलिस का जाए तो इस बाथे से जारी है किया गया है, बदमाच का एक साथी इस तोरान भागने में काम्याव रहा है और इससे पहले राकेश पुलिस की एक कारवाई दो दिन पहले 27 नवंबर को भी देखने को मिली थी ग्रेटर नॉइडा, गाजियाबाद और मेरत यूपी के तीन ये भी शहर जहां पर एंकाउंटर हुआ था और चार बदमाच जो हैं उन्हें गिरफतार किया गया था, पुलिस ने पकड़ा था इसके अलावा आपको ये भी पता दें कि इन बदमाचों से लूट, हत्या, दकैती जैसे संगीन अपरादों में दो दर्जन से ज्यादा मुकद में इन बदमाचों के खिलाफ दर्ज थे दो चलेएवर थे test, दो अनप्य रता ये बदमाच्ज के भी भी एकाटार का बलते हैं एकैंते जैसे फ्हाँ